आज हम जानेंगे जड़ व उनके प्रकार।
Dear students, today we will learn about the roots and their types.
चित्र में दो बच्चे पौधों को जल दे रहे हैं। आपके विचार से कौन सा बच्चा सही तरीके से जल दे रहा है? ध्यान से देखें, क्या पौधे के पत्तों को जल देना जरूरी है या पौधे के जड़ वाले भाग को?
What do you think? Who is watering their plant correctly? Tanzil or Viraj? Which is best to watering, leaves or roots? Let us perform an activity. For this, you would like to require two pots, some soil, blade, water and two plants.
दो पौधे लें, एक पौधे की जड़ पूरी तरह सुरक्षित रखें और दूसरे पौधे की जड़ को काट दें। अब दोनों पौधों को अलग-अलग गमलों में मिट्टी डालकर लगा दें।
Select two plants of the same kind from an open ground and dig them out with roots. Plant one of them in pot A. Cut off the roots from the other plant and plant it in pot B. Water them regularly.
दोनों पौधों को समय-समय पर जल दें।
Observe the plants after a week. Are both plants healthy or not?
आप देख रहे हैं जड़ वाला पौधा हरा भरा है और बिना जड़ वाला पौधा मुरझा गया है। तो पौधों के लिए जड़ें बहुत आवश्यक हैं।
Plant with roots is growing and plant without root does not.
रुई के अंदर चने के बीज डालें और उन्हें लगातार जल से भिगोते रहें। एक सप्ताह बाद उन्हें खींचकर रुई से बाहर निकालने की कोशिश कीजिए। क्या अंकुरित चना आसानी से बाहर आ जाता है?
नहीं, इसने रुई को अच्छे से जकड़ लिया है। इसी तरह हम पौधों को भूमि से आसानी से खींचकर नहीं निकाल पाते, उन्हें मिट्टी खोदकर निकालना पड़ता है। जड़ें पौधे को मिट्टी में मजबूती से जमाए रखती है। इन्हें मिट्टी में पौधे का स्थिर कहते हैं।
Place some seeds of gram in one wet cotton. Keep the cotton wet by sprinkling water every day until the sprouts have grown into young plants. After a week, try to separate the young plants from the cotton. We could not pull out the plants from cotton easily. Similarly, it's hard to pull plant root from soil. This is because roots help in holding the plant firmly to the soil. They anchor the plant to the soil.
ये है मक्के के दाने से निकली हुई जड़ें।
Look at the roots of maize and gram. Are they similar or different?
ध्यान से देखें, चने व मक्के की जड़ों में क्या समानता है और वे किस रूप में एक दूसरे से भिन्न हैं। प्यारे बच्चों, कुछ पौधों को मिट्टी खोदकर निकालिए और जड़ों से मिट्टी धोकर आइए उनका निरीक्षण करें। ये इस पौधे की मुख्य जड़ है, इसे हम मूसला जड़ कहते हैं। और जो साइड को छोटी-छोटी जड़ें निकली हुई हैं, इन्हें हम पार्श्व जड़ कहते हैं। और ये जो दूसरा पौधा है, इसमें कोई भी जड़ मुख्य जड़ नहीं होती है। सभी जड़ें एक समान दिखाई देती हैं। इन्हें हम झकड़ा जड़ अथवा रेशेदार जड़ कहते हैं।
Dear students, dig out a few plants, wash the soil off the roots and observe them carefully. The main root is called taproot and the smaller roots are called lateral roots.
Plants with roots do not have a main root. All roots seem similar and these are called fibrous roots.
तीनों पौधों की जड़ें झकड़ा जड़ अथवा रेशेदार जड़ें हैं और दूसरी तरफ वाले तीनों पौधों की जड़ें मूसला जड़ है। आइए दो प्रकार की जड़ों वाले पौधों की पत्तियों का निरीक्षण करें। देखें इनका शिराविन्यास कैसा है। पहले झकड़ा जड़ अथवा रेशेदार जड़ वाले पौधे, इसकी पत्ती का शिराविन्यास समांतर दिख रहा है। दूसरे पौधे को देखें, इसकी पत्ती का शिराविन्यास भी समांतर है। इसकी पत्ती का शिराविन्यास भी समांतर है। तो झकड़ा जड़ों वाले पौधों का शिराविन्यास समांतर होता है। अब मूसला जड़ वाले पौधे को देखें, इसकी पत्ती का शिराविन्यास जालिका रूपी है। ये आप देख सकते हैं, जालिका रूपी। इसके सभी पौधों की पत्तियों का शिराविन्यास जालिका रूपी है। तो मूसला जड़ के पौधों की पत्तियों का शिराविन्यास जालिका रूपी होता है।